ये एक updated वीडियो है आपके साथ शेयर किया था कुछ शलजम, मूली, चुकंदर को फेकने वाली कटिंग से ग्रोग किया था पानी में और मिट्टी में तो उसका रिजल्ट एकर मैं इस वीडियो में हाजिर हुई हूँ, वही दिखाने वाली हूँ कि जो सब्जिया मैंने लगाई है वो ग्रोग हुई है या नहीं अस्वालेकूम फ्रेंड्स, वेलकम टू माई चैनल, शबनूरली इसको हमने पानी में लगाय था टर्निप्स को शल्जम को तो इसके पत्ते सेलरी में यूज करते रहते हैं, ग्रो करते हैं पानी में भी और कुछ टर्निप्स की कटिंग हमने लगा दी थी, इस क्यारी में, मिट्टी में जिने पौधों का शौक होता है वो हर तरह के पौधों से प्यार करते हैं वो चाहे सबजियों के हो या फलों के या फिर हो फूलों वाले और हमेशा एक क्रियोसिटी बनी रहती है कि ये किस तरह से ग्रो होते हैं इसके फूल कैसे आते हैं, इसमें फल किस तरह से आ सकते हैं, या हम कटिंग से कैसे ग्रो करते हैं, बीज से कैसे ग्रो करते हैं, तो ये सारी जिग्यासाएं हमारे मन में होती हैं, अब रिजल्ट चाहे जो भी आए, रिजल्ट वैसे अच्छे नियस से कोई काम करते हैं, अच ना कोई पौधे खरीदने पड़े, फ्री में ही इतनी सारी सब्जियां ग्रो हो गई, ये मुझे देखने को मिल गया, तो गार्णिंग में फन बहुत जादा है, गार्णिंग जरूर करना चाहिए, पानी में काफी दिन रखने के बाद जब सिर्फ पत्ते मिलने लगे, और प इसमें ही हमने ये पानी में रखी हुई कटिंग भी निकाल कर लगा दी, तो आगे हम दिखाएंगे कि ये लगी है या नहीं, और इसको मिटी में लगाने के बाद कहीं कोई जगा हमने चेंज नहीं करी है, ये सिर्फ टैरेस पर रखा है, धूप में भी, पानी में भी, क्य मेलेट में यूज करना होता है, और वो टैर्निफ्स की कटिंग जो हमने मिटी में लगा रखी है, बहुत खुबसूरत लग रही है, मैं जादा तर प्लांट्स खुबसूरती देखने के लिए ही लगाती हूँ, सबजी मिलने का इतना नहीं है, पर एक्सपिरियंस तो होई जाता है प्लांट्स के बारे में, अब इस टर्निफ्स में शलजम की प्लांट में कुछ चोटी-चोटी सी कलियां बनी होई है, और उसमें यलो फूल खिलने वाले हैं, यही फूल बाद में बीज भी बना कर दे देंगे, पानी में रखी एक शलजम को हमने लगाया था इस जहां पर भी खाली जगा देखी वहां लगा दीजे, सबजिया कोई हमेशा नहीं रहती हैं जो प्लांटर को खराब कर देंगी, ग्रो हो जाएंगी आपको निकाल लेना है, प्लांटर फिर से खाली हो जाएगा, इसमें भी बीज आ रहे हैं, क्योंकि यह बीज का ही सीजन ह कोई चांस नहीं, इस टाइम यह बीज ही बनाएंगे, इस चुकंदर को बच्चे ने तोड़ दिया था, उस टाइम यह बहुत अच्छी ग्रोध कर रहा था, बड़े-बड़े से पत्ते आ रहे थे, लेकिन तोड़ने के बाद दुबारा मैंने री ग्रो किया, और फिर से चलने लगा, ग्रो बैग में लगी शलजम, अभी लगी हुई है, बीज उसमें भी आ रहे हैं, मूली में भी पत्ते आने लगे हैं, सबजियों की ग्रो करने की टाइमिंग हमारा लेट थी, इसलिए लेट रिजल्ट है, पर आपको बीज दो मिलेंगे ही, तो इसकी बीज औ और फूल हम आपके साथ शेयर कर लेंगे, अभी अगर वीडियो आपको अच्छा लग रहा है, तो एक लाइक कर दीजिये, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिये, और आपके मन में जो भी कमेंट्स आ रहे हैं, वो मेरे से शेयर कर लीजिये, गलती हो तो गलती बता दीजिय अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिये, आखिर आप गलतीयां बताएंगे, तभी तो हम अपने वीडियो को सुधार करें, और अपना सपोर्ट हमेशा बनाए रखिए, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, इंशालला, अलाहाफिज